हेलो बच्चो मैं जीतो तन्वर विनिज स्टेदी पोिंट में आपका स्वागत है तो लास्ट किलास में मैं आपको बताया था, parts of speech क्या होती है अब आप मुझे बताओ, parts of speech क्या होती है जैसे कि आपने बहुत वह बताया first noun, second pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, interjection यह सब क्या है parts of a speech फिर मैं आपको बताया था कि अगली class में मैं एक ही topic को अलग से कराऊंगा तो आज मैं आपके सामने noun लाए हूँ ठीक है noun कराऊंगा संगय कराऊंगा और है समझाऊंगा आपको बिल्कुल basic कोई pressure नहीं आपके ओपर कोई कुछ नहीं आपको बहुत अच्छे सब्सक्राइब करें मेरे पड़ाने के बाद एक वीडियो दुबारे देखा करो ताकि रिवीजन हो जाए ठीक है जिससे कि आपके माइंड में कंसेट्प केरो आपको रट्टेने लगाने आपको सीखना है ठीक है और हाँ प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरू कीजिए और जिसे चैनल सब्सक्राइब नी किया वह प्लीज सब्सक्राइब कर देना थैंक यू भाई प्लीज कर देना या ठीक है आये टोपिक पर देखो नाउन नाउन में आपको लास्ट नाउन क्या होता है नाम है तो नाउन है ये मंतर आद कर लो कि अब कर देखओ ये त siento लास्ट रिटा अब देखो ये तो मैं पको लास्ट टेस्म में आह प्रॉ अब्यातर है आज कर रहे हैं टाइप नाउन कितने टाइप至 और नाउन में क्या आते है थ है फस्ट् proper noun का बुट्फर नन कियो प्रॉपर पूरा नन UPुर नम । अपुर नं जाय रब याद़ धोत्या रभाई थहो बिस्ट बिस्ट बढ़े रेखो प्रॉपर नावं एक वानलो 10 नन क्सक्षों है और मैं अस्यूम करा हूँ, था कि इस्ट करा हूँ तो उसको अजिम बत करो भाई, अजिम करते हैं, एक लास में दस बच्चे और दसो के नाम अलग है, ठाग है, अब मैं कहता हूं, कि जीतु, खड़े हो जाओ, तो आप मुझे बता हीए, जीतु खड़ाओगा या आनद खड़ा होगा, जीतु खड़ाओगा नभाई, जीतु तो भाई में कुछ अलग थोड़ी ना बोल रहा हूं। प्रोपर नाउन का मतलब यह होता है कि प्रोपर जिसका नाम लिया जाएगा, इसको प्रोपर नाम से बोला जाएगा, ठीक है अब जिसे जितु, आनंद, सुमित, यह सब क्या प्रोपर नाउन है यह पर कंप्लीट नाम है यह पर आपको सोचने की जूरतनी पड़ती है मैंने काना जितु आपको मैंड़ के लिगए उसकी बाद चल रही है मैंने काना आनंद आपको चल रहा है तो देखो नाम है तो नाउन है और याप को अर इफसे चल रहे है यह और दौह पर, और यह आपको और अक्षEx aave हो जाइगा पाई नाउन पर अभी को मान देखते है अभी को ऊन से दूबार आ प्र आप से भाजय पर जुशचों का हुवा एड्री मारे जब मुझे कोट आप गर ऐस दॉप तो आप मुझे बताः ऊच्छे को निन का लिखा होगा। क्योंकि सारे बोई आठो और बोलोग गल इस तंड अप तो दोनों गल आपस देखी भी मेरी शगल देखी कि कि खड़ा किसो हो ना सर किसकी बात कर रहे है ठीक है तो देखो कॉमन नाउन और प्रोपर नाउन यही डिफरेंस है प्रोपर नाम से बुलाएजार आपको किस तो की कि बतीक है और आठीक है रोगा है रोगर हो गुषाफट गुछुभी कोलेज मैं बाक्यट कमऊर है रहा है रही मैं बयुकि कोलेजु कि यह डाथ टो ओसकता तो देखो, प्रोपर, और, कोमन, नाउन में, सिर्फ यही डिफ्रेंस है, कि यह कोमन होता है सब के लिए, सब को बोल जा सकता है, मैंने बताए आपको, तुर ठीचर है, एक इसकूल में मानलो पचास टीचर है, तो मैंने रगा मुझे टीचर से मिलना है, मैं प्रिंसिपल आख सी अजे जला है तो यह तो। ए जो एक यह जो भी हम पाग एक एख गग फ्सम्ठा प्रोपर नाउग और प्रोप्र न ऊर कॉमें ёт को मुट्रड स्ब्सरत के लिए हइफ फ्सकूल ए निए ओनधा एट सुम हम ए अन्धा ыт씨 तो थे उसर ना चैकले सर सती सर, जराम सव showed वहma सड typ बलतो मैं अगर इज बोलत क्वा इस सब थालने सर तो प्रोपन नाउन अगर मैं बोलता हूं कि बला था Columb superior दो था but the knowing से सर नार था और टो easy बलाऊवहन ठोपे बुलाऊगें उसे केते हैं common noun, जहाँ पर प्रोपली किसे के नाम लिया रहा है उसे केते हैं proper noun, उम्मीद करता हूँ आपके समझ में आगया हुगा, निया आया, तो मुझे उसे बसड़ा क्यों बोलते हैं, बसो का अड़ा, बसो का अड़ा मिंस वहाँ सारी बसे आके खड़ी होती है, जहां सारी बसे आके खड़ी हुई उसे हमने बोला बसड़ा, एरपोर्ट, एरपोर्ट क्यों होता है, वहाँ सारे एरोपेलन खड़े होते हैं, जहां एरोपेलन दिसे बैसे прожड़ को फ्कारे एकसा लिडि दो कि भी इंसकूल हे को भेसिंजरें की एकस्ऻ or बच्च बैस्के एकस्टों बढ़ाईगा व लिए आगेटेंट greeting की लिजये चाह स्कोल के लिए लिए एर आवी ना फिर ढशिशải होते जरोट निसे अरऊ शिप में चब भड तो पंदरगा जहा बसे ढिटे बस फटेंड टेंड अवही जर्लें रेल्वे स्टेशन 2018 तो उसे हम बोलते हैं कि railway station, क्योंकि rail घड़ी है, नई, जहां पर कई सारी rail होती है, कई सारे यातिरी होते हैं, उसी जगे के तो बोलते है railway station, यह कहीं भी बीच में गाड़ी रुगी पटरी पर, हमने बोलते हैं, railway station है यह वाला, बस पता नहीं कौन सा है, बस railway station है, तो भाई यह सब के लिए common होते हैं, जैसे boy teacher, तो common noun, क्लेक्शन होता है चीजों का, airport, dock, यह सब, ठीक है, थर्ड आते हैं, material noun, material noun, ठीक है, अब नाम से के लिए आपको material, material मतलब कुछ बनाने के लिए सामान, जैसे मानलों हम घर बनाते हैं, तो घर बनान के चीज़ होती है, इंटे, इंट, सिमेंट, रेता, बदरपूर, कॉंक्रीट, सेंड, यह हमें चीज़ होता है, ठीक है, तो basic material, कुछ material मिला के कुई नई चीज़ बनती है, कुछ दूसरी चीज़ बनाते है, इंट मिला के इंटों से घर बनता है, सिमेंट से भी घर बनता है, ठीक है, और for example, गन्ने से चीज़ बनती है, तो चीज़ क्लिक क्या material है, गन्ना, ठीक है, तो देखो, जो भी basic material होता है, जिन से कुछ नया बनाते हैं, उसे क्या बनते है, material noun, जहाँ पर matter की बात आती है, सावान की बात आती है, उसे करते है material noun, लकडी लाके हमने furniture बनाया है, तो लकडी क्या है, material, ठ बनाई उसे कहते हैं material हुआ है तो कपड़ा लाक हमने शवर्ड फेंट बनाई ठीक है उसे कहते है material तो जिससे कुछ बनता है कुछ matter बनता है कुछ सावन बनता है तो सब्सक्राइब आपको जब भी आएका जिससे आपका समना इंट आया cement आया, concrete sand यह सब आया, तो अब समझ जाओगी, material आ रहा है, तो material आउन ही यह, ठीक है, अब आता है, अगला abstract noun, abstract noun क्या शो करता है, कई बारना, कुछ feelings होती है, जैसे, मैंने का, I love her, मैं उसे प्यार करता हूँ, I love her, मैं उसे प्यार करता हूँ, तो यह पर लवना, फिलिंग नहीं है, यह लव एक वर्ब है, प्यार करना, प्यार, प्यार और प्यार करने में फर्रकों है, प्यार की बात करोई और प्यार है, ठीक है, शी इस माई लव, रह मेरा प्यार है, कि चलसे ङरोणारे पलेखके पारी कि ते हिर चलारी है, है this is my love, for example, as I was talking about this I have said she's my love, तो that's my love, then there's one something that's got happened to say, that's my love certain person, but alright I love her, I love that, I love her, hmm I love her, so here, that is not a person not a person, it is a verb, work looks like love, you know so schon गिंघ बम्हिब आप्रेंट जी जी सर्फिंटबटिया था does hate meaning so this harsh means here is none word meaning Anger Deborah is a word sorry a noun Childhood state is not city state means position a time पैसेच अब लोड है चाहिए मैंचएडलीड वाज सम्न मेरा बच्पन बच्पन बच्छा था तो यहांगे तो तो एको किसी एक्षिण की अवरब की बात इं चल रही है यहांगे उस समय की बच्पन आप चल लिए विज़ा है बच्पन बच्मन इस्थिति पोजिशने स्ट एक सभब पैसेज औफ टाइम है ठीक है तो थेखो चैल्डलट है नाउन है एंगर पैसेट नाउन हे लग्न पालव जो हमारी फीलिंग सोती है वह भी नाउन किलाती है फीलिंगस के नाम हर शे के लिख़े बता है नाउन का मतलब कै नाम है तो नाउन है there is a name, where is a noun okay? means wherever there is a name, there is a noun wherever there is a name, there is a noun okay? so let's hope that you will understand and if you haven't come, please this is my whatsapp number and you can follow me and here you can follow me Insta ID if you have any doubt in your child if you have any problem then don't know don't learn anything because until you ask you don't know so you don't know where you have started learning you have started learning you have started learning remember this where you have hidden they have failed you when you have asked they have fought yourself ok? if you ask you have further and if you keep hidden then you will drop there or you will go back you will not get further so you have to ask so to ask you can get me you can call me मेरे नमबर पर या फिर मुझे इंस्टा इडी पर follow कर सके message कर सकते हो आपकी चोईस है बढ़ रिक्वेस्ट है की पूछो जरूर कुछ सब्सक्राइब जरूर पूछो आप उसको ठीक है बागे मिलते हैं नेक्स क्लास में ने टोपिक के साथ थैंक यू